नमस्कार, धर्म ज्ञान में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Kavita और आज मेरे साथ मौजूद हैं दैवज्ञ श्री पति त्रिपाठी जी, जो कि दुनिया के एकमात्र ज्योतिर्विद हैं, जिन्होंने भारत की कई बड़ी बड़ी हस्तियों का एस्ट्रो एक्सरे निकाला है, जिसमें डॉक्टर अब्दुल कलाम से लेकर बाबूराम मरांडी और नीतीश कुमार जी शामिल हैं। और इनकी अब तक की जितनी भी भविष्यवाणियां हैं, फिर चाहे वो धोनी की कप्तानी में वर्ल्ड कप जिताने की हो या फिर बिहार में सुशासन बाबू का राज आना हो या फिर एक बार फिर 2019 में मोदी की वापसी हो, ये शत प्रतिशत सटीक बैठी है और अब जो कि हमारे साथ मौजूद है। सर, सबसे पहले तो आपका देवभूमि उत्तराखंड में स्वागत है।
जी नमस्कार। जी, देवभूमि में सभी देवताओं को नमन है, अभिनंदन है, वंदन है। सबसे पहले उन लोगों को प्रणाम है और मंत्र से उन्हें मंत्रांजलि देंगे। हस्ताभ्यां कलशद्वयामृतरसैः राप्लावितव्यं शिरो द्वाभ्यां तौ दधतं मृगाक्षवलयं द्वाभ्यां वहन्तं परम् अङ्कन्यस्तकरद्वयामृतघटं कैलासकान्तं श्रियं स्वेक्षाम्भोजगतं शशाङ्कमुकुट भातं त्रिनेत्रं भजे।
तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज हम एक ऐसे खिलाड़ी की राजनीतिक कुंडली का विश्लेषण त्रिपाठी जी के साथ करेंगे जिनका Team India में एक सराहनीय योगदान रहा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं MS Dhoni की, जो कि Team India के विकेट कीपर हैं। उनकी कप्तानी में वो भारत के पहले ऐसे कप्तान हैं जिन्होंने आईसीसी की तीनों ट्रॉफी Team India को जिताई है। लेकिन हाल ही के वर्ल्ड कप में उनकी धीमे बल्लेबाजी के चलते उन्हें आलोचकों का शिकार भी होना पड़ा, जिसके बाद अब उनके संन्यास लेने की खबरें सामने आने लगी हैं। उन पे सवाल उठाए जा रहे हैं कि अब धोनी को संन्यास ले ही लेना चाहिए। ऐसे में क्या कहते हैं धोनी के यानी कि माही के सितारे, आइए जानते हैं त्रिपाठी जी से।
जी, धोनी की जो जन्म पत्रिका है, जन्म कुंडली है, वो कन्या लग्न की कुंडली है और राशि भी जो है इनकी वो कन्या राशि है। और इनकी जो दशाएं चल रही हैं वो 2005 से 2020 तक ये राहु की दशा है। राहु चूंकि इनके एकादश स्थान में बैठे हुए हैं और इनके कारक ग्रह भाग्येश के साथ बैठे हैं, तो लिखता है कि लाभे लाभे सर्वे ग्रहा प्रशस्ता, लाभ स्थान में कोई भी ग्रह बहुत मजबूत हो जाते हैं। तो एकादश स्थान में राहु रहने के कारण जैसे इनके जीवन में राहु आया उसके बाद उत्तरोत्तर इनकी उन्नति होते चली गई। ध्यान देने योग्य बात है, वर्ल्ड कप कपिल देव जी ने जीता, उस समय इनकी जन्म पत्रिका के अनुसार बुध में राहु का अंतर था और इन्होंने जब 2011 में वर्ल्ड कप जीता, उस समय राहु की महादशा में बुध का अंतर था। इनके जीवन में राहु ने एक अलग मुकाम दिया, दुनिया में इनको नाम दिया, इनको प्रसिद्धि दी। इनकी जन्मपत्रिका काफ़ी अच्छी है। अभी इनके कुंडली में जो खासकर कारक जो ग्रह हैं वो शुक्र हैं। इनके जीवन में सुख सुविधाएं हमेशा मिलती रहेंगी। राहु जो है इनके जीवन में तमाम सुख सुविधा दिए।
देखिए त्रिपाठी जी, अभी हाल ही में जब माही से पूछा गया कि आप संन्यास कब लेंगे, तो उन्होंने कहा कि ये मैं खुद भी नहीं जानता कि मैं संन्यास कब लूँगा। ऐसे में क्या आप उनकी कुंडली के देखते हुए बता सकते हैं कि आने वाले वक्त में मतलब कौन-कौन से योग बन रहे हैं, मतलब किस उनका योग है ही नहीं है संन्यास लेने का, कब तक वो मतलब क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट से संन्यास लेंगे?
जी, अभी इनके जो दशाएं हैं वो राहु में मंगल का अंतर है। ये दोनों की दोनों की युति होने के कारण, चूंकि मंगल जो है इनके मृत्यु भाव के कारक है, अष्टमेश हैं, तो यहाँ का मंगल होना ठीक नहीं है। और राहु के साथ युति होने के कारण अंगारक नामक ग्रहण जो का सृजन हुआ है, खासकर राहु जो है वह डिस्कंस्ट्रक्टिव ग्रह है। जब इनको विश्व कप विजेता बनाए, चूंकि इनके कारक ग्रह शुक्र थे, इसके कारण इनको लाभ मिला और दोनों एकादश भाव में बैठे हुए थे। लेकिन अभी वर्तमान में इनके तृतीयेश और ये जो है अष्टमेश वो भाग्य स्थान में बैठे हैं। यह समय इनके लिए ग्रहण वाला चल रहा है और यह समय जो चलेगा इनका दिसंबर 2020 तक समय इनके प्रतिकूल है। ये जितना बेहतर करना चाह रहे हैं उतना बेहतर नहीं कर पाएंगे। यह समय इनके संन्यास की तरफ ले जाने वाला है।
तो हम ये भी मान सकते हैं कि अभी हाल ही में अगले महीने ही कैरेबियाई दौरे पर Team India जा रही है, तो क्या उसमें या फिर कहें कि आने वाले जितने भी Team India के आने वाले जितने टूर्स पे जाएगी, तो उसमें क्या धोनी को टीम से बाहर रखा जाएगा? क्या इसकी भी आपको दिख रही है संभावना?
अभी जो है इनको जितना मान सम्मान मिलना चाहिए, क्योंकि कुंडली में इनके लग्न के स्वामी दसम स्थान में बैठे हुए हैं, बुधादित्य योग है। बुधादित्य योग ये है कि जिसके साथ सूर्य के साथ जिसकी युति होती है, इसके कारण ये होता है, यह प्रकाश देता है, ये जीवन में उन्नति देता है। ये जब तक टीम में रहेंगे, ये ये एक में रहे या ग्यारह में रहे, इनको सम्मान मिलेगा और बेहतर इनको परिणाम देखने को मिलेगा। लेकिन अभी चूंकि अंगारक नामक ग्रहण योग का सृजन हुआ है, इनको थोड़ी मातहती हो सकती है। जिनको जितना इनको सम्मान मिलना चाहिए उतना सम्मान नहीं मिलेगा, थोड़ा इनको अभी विपरीत परिस्थितियों का सामना करना पड़ेगा।
यानी कि 2020 तक धोनी के लिए जो भी परिस्थितियां हैं वो बिल्कुल अनुकूल रहने वाली हैं।
नहीं, अनुकूल मैंने नहीं कहा, क्योंकि यहाँ पे राहु जो है, राहु डिस्कंस्ट्रक्टिव ग्रह है, राहु विच्छेद करने वाले ग्रह हैं। राहु जिसके साथ रहते हैं उसकी प्रॉपर्टी को खराब कर देते हैं, राहु यू टर्न दे देते हैं। जैसे यहाँ पे मंगल के साथ ये बैठे, मंगल जो है मंगल करेगा मंगल, मंगल ही शुभता देने वाला है, लेकिन इनके कुंडली में चूंकि यह अंगारक नामक ग्रहण योग होने के कारण इनको जितना बेहतर परिणाम मिलना चाहिए Kavita जी, उतना परिणाम देखने को नहीं मिलेगा, उसमें कमी होगी।
उतना नहीं।
और ये 2020 जो है दिसंबर तक इनको थोड़ा सा प्रतिकूलताओं को झेलना पड़ेगा।
हम्म।
जी
अब अगर बात करें उनके निजी जीवन की तो साक्षी उनकी बीवी हैं, तो जीवा उनकी बेटी भी है, तो ऐसे में कैसा उनका निजी जीवन कैसा रहने वाला, आने वाला?
जी, इनकी जन्म पत्रिका में पत्नी भाव के जो स्वामी हैं वो बृहस्पति हैं और बृहस्पति जो है तीन ग्रहों के तिग्रह लगा के लग्न में बैठे हुए हैं, तो पत्नी की सानिध्यता इनको काफ़ी मिलेगी। और ये जो है 2020 के दिसंबर के बाद यह कोई दूसरा पारी खेल सकते हैं, जीवन का कोई नए चीज़ का शुरुआत कर सकते हैं, इनिंग कर सकते हैं। ये बता रहा है कि चूंकि सप्तमी होने के कारण ये शिक्षा जगत में नहीं तो राजनीतिक अपना करियर ये ज़्यादा राजनीति की तरफ ज़्यादा इनको बता बता रहा है, उधर इनको बेहतर जाने का योग है।
यानी कि आप ये कह सकते हैं कि माही मतलब क्रिकेट से राजनीति में भी अपना हाथ आजमा सकते हैं।
जी, निश्चित रूप से मैं यही कहना चाह रहा था, क्योंकि बृहस्पति जब आएंगे तो इनको मान सम्मान और प्रतिष्ठा वाला जगह मिलेगा, ये सम्मानित होंगे और ये एक ये यह जो है ये बड़े पार्टी में ये शरीक हो सकते हैं और इनको सम्मानित पद मिल सकता है। ये यह अब एक नया कार्यों को लेकर आगे बढ़ेंगे, ये अपना नया एक करियर बनाएंगे इसमें।
ठीक है, जैसे कि गौतम गंभीर ने पॉलिटिक्स ज्वाइन की और सीधा चुनाव जीत गए, तो क्या लगता है अगर माही भी संन्यास लेने के बाद आगे पॉलिटिक्स ज्वाइन करते हैं तो उनका पॉलिटिक्स करियर कैसा दिखता है आपको अभी यहाँ से?
बहुत, चूंकि जैसे राहु में मंगल समाप्त होगा और बृहस्पति आ जाएंगे तो इनको राजकीय जो है सम्मान मिलेगा, ये बेहतर कर सकते हैं, ये राजनीतिक क्षेत्र में बेहतर करेंगे, उधर से इनको बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा, उधर से बुलावा आ सकता है, यह पार्टी के बड़ी अधिकारी भी हो सकते हैं और निश्चित रूप से कई खिलाड़ियों से यहाँ भी ये बेहतर करेंगे और अच्छा परिणाम देंगे।
त्रिपाठी जी, आपने बताया कि दिसंबर 2020 तक माही के लिए जो आने वाला वक्त है, जो चल रहा है, वो उनकी परिस्थितियों के हिसाब से उतना अनुकूल नहीं है। तो ऐसे में अगर आप उन्हें कोई सुझाव दें, जैसे कुछ उपाय जो होते हैं जो करने पड़ते हैं, अगर आपकी तरफ से दिया जाए।
जी देखिए, इनकी कुंडली जो है वो चक्रवर्ती राजा की है, ये जन्मजात जो है ये काफ़ी बेहतर किए हैं। उम्र इनका जैसे बढ़ते जाएगा, ये उम्र के जब साठ के भी होंगे तो एक नए मुकाम पे होंगे। इनकी कुंडली जो है काफ़ी उन्नति वाली बता रही है, चक्रवर्ती के जैसी बता रही है, तो यह जीवन में निश्चित रूप से बेहतर करेंगे। अगर इनको अगर कुछ बेहतर करना है तो लिखता है कि राहु दोषो बुधो अन्यात, राहु के दोष के लिए बुध का उपचार किया जाता है। तो संभव हो तो चूंकि सावन शुरू हो गया है तो आप भोले शंकर की आराधना करें, महामृत्युंजय का जप कराएं। बृहस्पति भी, चूंकि बृहस्पति की भी दशा आ रही है तो ये महामृत्युंजय से राहु भी प्रसन्न प्रसन्न होंगे और भोले शंकर की तो कृपा प्राप्त होगी ही। और ये भाग्यशाली हैं, यह सब करते रहे तो इनका भाग्य का साथ मिलेगा और ये बेहतर करेंगे।
लेकिन अगर संन्यास की बात करें तो हम मान सकते हैं कि 2020 तक संन्यास ले सकते हैं।
जी 2020 के, के अंत तक, चूंकि हाँ, ये इनका जो समय आ रहा है इसके पहले भी हम लोग को परिणाम देखने को मिल सकता है। कभी भी समय वो चल रहा है, मैंने आपको Kavita जी बताई ये दिसंबर 2020 तक वो आपको कल भी आ सकता है, 10 दिन के बाद भी आ सकता है, वो समय चल चल रहा है। या निश्चित रूप से संन्यास लेंगे या जो भी परिस्थिति बने, या इनके इनको परिस्थिति को का, अगर इनके मन का भी नहीं है तो उनको हो सकता है स्वीकार करना पड़े, परिस्थिति इनके पक्ष में नहीं है, इनको संन्यास की तरफ जाना ही जाना होगा।
चलिए, त्रिपाठी से हमसे जुड़ने के लिए, हमसे बातचीत करने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी जी, जिनके साथ हमने माही की कुंडली का विश्लेषण किया और उन्होंने बताया कि 2020 तक संन्यास ले सकते हैं, साथ ही माही पॉलिटिक्स भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें उनका एक सुनहरा भविष्य है। तब तक के लिए मुझे यानी कि Kavita को दीजिए इजाज़त और धन ज्ञान के साथ यूं ही जुड़े रहिए।